नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग जानेंगे Jharkhand combined entrance competitive examination board यानी कि jceceb के द्वारा anm तथा gnm के एडमिशन की ऑनलाइन counselling कैसे करें। तो इसके लिए आपको Jharkhand combined entrance competitive examination board की ऑफिशियल वेबसाइट पे आना होगा, जिसके वेबसाइट का लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वहां से क्लिक करके आप इस वेबसाइट पे आ सकते हैं। और इस वेबसाइट के होम पेज पे आने के बाद यहाँ पे आपको click here for online counselling 2022 का ऑप्शन दिखेगा, इसमें आपको क्लिक करना है। जिसके बाद आपको यहाँ पे सभी counselling की लिस्ट दिखाई देगा। तो इसमें आप सातवें नंबर वाले ऑप्शन पे यहाँ पे देखिए अभी आ रहा है online counselling for ANM GNM admission 2022 और इसके बगल में क्लिक here वाले बटन पे आपको क्लिक करना है। और यहाँ पे आपको साइन इन का ऑप्शन दिखाई देगा, जिसमें साइन इन वाले ऑप्शन पर क्लिक करें। और यहाँ ऊपर में आपको अपना लॉगिन आईडी में एप्लीकेशन नंबर डालना है और उसके नीचे आपको अपना पासवर्ड डालना है और फिर नीचे में आए कैप्चा को यहाँ पे फिल करना है। अगर आप अपना एप्लीकेशन नंबर भूल चुके हैं तो आपने जो ऑनलाइन करते वक्त ईमेल आईडी दिए थे उस ईमेल आईडी में जा करके वहाँ से anm या gnm लिख करके आप सर्च करें तो आपको एप्लीकेशन नंबर और पासवर्ड मिल जाएगा। उसे यहाँ पे फिल करने के बाद साइन इन वाले ऑप्शन पर क्लिक करें, जिससे आप इसमें लॉगिन हो जाएंगे। और यहाँ पे आपको डैशबोर्ड का ऑप्शन दिखाई देगा और यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑप्शन फॉर्म स्टेटस में इनकम्प्लीट दिखाई दे रहा है, तो proceed to fill option form वाले ऑप्शन पर क्लिक करें। उसके बाद आपको ये वाले पेज में application number, roll number, candidate name इत्यादि दिखाई देगा और जो भी आपको फी पेड करना है उसके अमाउंट यहाँ से आप देख सकते हैं। और नीचे में यहाँ पे आपको नोट में एक मैसेज लिखा हुआ मिलेगा कि यदि आपका पेमेंट कट चुका है और यहाँ पे शो नहीं हुआ है तो आप आधे घंटे के बाद ही दोबारा पे करें। तो इसमें आगे बढ़ने के लिए प्रोसीड टू पेमेंट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको पेमेंट गेटवे की पेज खुल जाएगी और यहाँ पे आप जिस भी माध्यम से पे करना चाहते हैं उसे सेलेक्ट करें। यहाँ net banking, debit card, credit card, wallet और यूपीआई का ऑप्शन मिल जाता है। तो चलिए मैं यहाँ सबसे आसान तरीका यूपीआई के माध्यम से पे करके आपको दिखा रहा हूँ। तो इसके लिए आपको यूपीआई वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे VPA यानी कि वर्चुअल पेमेंट एड्रेस में आपको अपना यूपीआई आईडी को डाल लेना है और फिर पे नाउ वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और फिर उसके बाद आपको कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है, जिससे आपके यूपीआई ऐप में पेमेंट रिक्वेस्ट चली जाएगी। वहाँ से आप एक्सेप्ट करके उस पेमेंट रिक्वेस्ट को पे कर दें और जैसे ही आपका पेमेंट वहाँ पे सक्सेसफुल होगा आपको बस थोड़ी देर तक इसमें वेट करना है। यहाँ पे देखिए आपका फी पेड जीरो आ जाएगा। उसके बाद आपको सेव एंड नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आगे की पेज में आपको आपका कॉलेज या इंस्टीट्यूट को सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पे सेलेक्ट ब्रांच वाले ऑप्शन में क्लिक करें और इसमें आपको दो ऑप्शन मिल जाता है, anm और gnm. तो आपने जिस भी एडमिशन के लिए अप्लाई किए हैं उसे यहाँ से चुनें और फिर सेलेक्ट इंस्टीट्यूट डिस्ट्रिक्ट वाले ऑप्शन में यहाँ पे क्लिक करें, जिससे यहाँ नीचे में आपको सभी डिस्ट्रिक्ट का ऑप्शन आ जाएगा, जिस जिस डिस्ट्रिक्ट में आप अपना इंस्टीट्यूट या कॉलेज को सेलेक्ट कर सकते हैं। तो इनमें से किसी एक को चुनें और उसके बाद सेलेक्ट इंस्टीट्यूट स्टेटस वाले में गवर्नमेंट या प्राइवेट, आप जिसे चुनना चाहते हैं उसे चुन सकते हैं। तो मैं फिलहाल यहाँ पे ऑल पे रहने देता हूँ और सर्च कॉलेज वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देता हूँ। तो यहाँ नीचे में आप देख सकते हैं देवघर डिस्ट्रिक्ट में JNM के लिए सिर्फ एक ही स्कूल या कॉलेज इंस्टीट्यूट जो भी है वो एक ही आ रहा है और वो यहाँ पे स्टेटस में आप देख सकते हैं प्राइवेट है। तो इसे आप यदि अपने प्रेफरेंस में ऐड करना चाहते हैं तो प्लस वाले ऑप्शन में क्लिक करें, जिससे यहाँ पे आपका वही इंस्टीट्यूट या कॉलेज ऐड हो जाएगा। इसी तरह आप और भी डिस्ट्रिक्ट को सेलेक्ट कर लें, जो जो प्रेफरेंस के हिसाब से आप जिसे जिसे चुनना चाहते हैं उसे सेलेक्ट करके प्लस वाले ऑप्शन पर क्लिक करते जाए, नीचे में आपका वो ऐड होते जाएगा। तो यहाँ पे देखिए मैंने अभी तीन इंस्टीट्यूट को ऐड कर चुका हूँ और इनमें से यदि आप किसी को डिलीट करना चाहते हैं तो यहाँ पे डिलीट का ऑप्शन आ रहा है, उसमें क्लिक करके इसे डिलीट भी कर सकते हैं। तो इसी प्रक्रिया को दोहराते हुए आप जिस जिस डिस्ट्रिक्ट का जो जो इंस्टीट्यूट को सेलेक्ट करना चाहते हैं उसे सेलेक्ट करें और फिर और जब आप इसे चुन लें और इसे संतुष्ट हो जाएं तो सेव एंड नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करें, जिसके बाद अगले पेज में आपको यहाँ प्रेफरेंस के हिसाब से दिखाई देगा कि आपने किसे पहले नंबर पे चुना है, किसे दूसरे नंबर पे, किसे तीसरे नंबर पे। यदि इसे आप चेंज करना चाहते हैं तो रीसेट प्रेफरेंस वाले ऑप्शन पर क्लिक करें और यदि आप इसे रहने देना चाहते हैं तो सेव एंड नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करें, जिसके बाद कुछ इस टाइप का पेज खुलेगी जिसमें आप अपनी पर्सनल डिटेल को यहाँ से देख सकते हैं और इसे थोड़ा स्क्रॉल डाउन करने पे आपने आपके द्वारा चुने गए प्रेफरेंस की ऑप्शन लिस्ट यहाँ से आप देख लें और थोड़ा और नीचे आने पे यहाँ पे आपको डिक्लेरेशन का ऑप्शन मिलेगा, इसमें आपको टिक करना है और उसके नीचे लॉक ऑप्शन फॉर्म का बटन मिलेगा, उसमें आप क्लिक करके इस फॉर्म को लॉक कर सकते हैं। उसके बाद आगे आपको कंफर्मेशन के लिए एक बार फिर से यस या नो में पूछा जाता है कि क्या आप ऑप्शन फॉर्म को लॉक करना चाहते हैं, तो आगे बढ़ने के लिए आप एस पे क्लिक करें, जिसके बाद आपका फॉर्म लॉक हो जाएगा और यहाँ से आप प्रिंट ऑप्शन फॉर्म वाले ऑप्शन पे क्लिक करके इस फॉर्म का प्रिंट आउट भी ले सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बटन को ऑन कर लें, क्योंकि इसी तरह की और भी बहुत सारे महत्वपूर्ण वीडियो मैं आप लोगों के लिए लाता रहता हूं। तो जल्द ही मिलते हैं एक नई वीडियो में। वीडियो पूरी देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन मंगलमय हो।